Hi friends, technical subhashish channel में फिर से एक बार आप लोगों का स्वागत है। तो दोस्तों, हमारा YouTube friend mister Rajiv Das from Hasnabad, उसने कमेंट किए थे कि लिथियम बैटरी कैसे चार्ज करें, इसलिए आज की ये वीडियो राजीव दास की कमेंट पर सबके लिए। ये बैटरी तीन हज़ार एम एच का है। दोस्तों, लिथियम बैटरी 3.7 Volt का ही होता है। इस टाइप का लिथियम बैटरी चार्ज करने के लिए हमें एक charging module चाहिए। इन मॉड्यूल के अंदर हम देख सकते हैं तीनों आईसी लगी हुई है। इसके अंदर जो सबसे बड़ा आईसी है उसका नंबर है टीपी चालीस छप्पन, इसलिए इसे चालीस छप्पन मॉड्यूल भी बोलते हैं। इस टाइप का बैटरी को चार्ज करने के लिए 4.2 Volt की ज़रूरत होती है। इस टाइप का बैटरी ओवर चार्ज, ओवर डिस्चार्ज या शॉर्ट सर्किट होने से भी ये बैटरी तुरंत ख़राब हो जाती है। शॉर्ट सर्किट यानी पॉजिटिव और नेगेटिव शॉर्ट हो जाने से इस बैटरी में आग भी लग सकते हैं। इन सारी प्रॉब्लम से प्रोटेक्ट करते हैं ए टी पी चालीस छप्पन charging module. इस charging module में 5 Volt इनपुट देने से आउटपुट में 4.2 Volt मिलेगा। लिथियम बैटरी को चार्ज करने के लिए हमें 4.2 Volt की ज़रूरत है। charging module में जो सबसे बड़ा आईसी लगी हुई है, ये आईसी ओवर चार्जिंग के लिए प्रोटेक्ट करते हैं और छोटा वाला जो दो आईसी है, ये दो आईसी शॉर्ट सर्किट और ओवर डिस्चार्ज के लिए काम करता है। इस मॉड्यूल में आप मोबाइल बैटरी को चार्ज नहीं कर सकते क्योंकि मोबाइल बैटरी में इन दो आईसी पहले से ही लगी रहती है। लेकिन दोस्तों, कुछ कुछ charging module में ये दो आईसी नहीं रहता, सिर्फ सिंगल आईसी लगी रहती है, उसमें आप मोबाइल बैटरी को चार्ज कर सकते हैं। इस मॉड्यूल में आप 5 Volt से 8 Volt तक इनपुट दे सकते हैं क्योंकि ये मॉड्यूल 5 Volt से 8 Volt तक काम करते हैं। अगर इस मॉड्यूल को किसी भी बॉक्स के अंदर सेट करने के लिए कुछ भी दिक्कत आए तो उस टाइम पर आप 3500 की सॉकेट यानी इस टाइप का सॉकेट आप यूज़ में ले सकते हैं। उस टाइम पर अलग जो चार्जिंग सॉकेट उसका पॉजिटिव को इस charging module में जहां पॉजिटिव का सिग्नल दिया हुआ है इसमें connection कीजिए और दूसरी साइड में नेगेटिव को connection कीजिएगा। और दूसरी साइड में हमें चारों पॉइंट दिखने को मिल रहा है। यहाँ पर बी प्लस और यहाँ पर बी माइनस यानी बैटरी पॉजिटिव और बैटरी नेगेटिव। तो आप हम यहाँ पर बैटरी का पॉजिटिव और नेगेटिव connection कर लेंगे। इस तरह हम बैटरी का connection कर लेंगे।
दोस्तों, इस charging module में दो एलईडी लगी हुई है, एक रेड और एक blue LED. Red LED charging signal देने के लिए और ब्लू एलईडी battery फुल होने से सिग्नल देने के लिए। तो दोस्तों, एक बार हम चार्जिंग पिन को इनपुट करके देखेंगे। तो यहाँ चार्जिंग पिन इनपुट करने से यहाँ हम देख सकते हैं रेड एलईडी जल रही है, यानी इसमें जो battery लगी हुई है उसमें चार्ज हो रही है। दोस्तों, एक बार हम battery का दोनों पॉइंट से किसी भी एक पॉइंट को डिस्कनेक्ट करके देखेंगे तो यहाँ हम देख सकते हैं ब्लू लाइट ग्लो हो रही है। ब्लू लाइट जलने से हमें ये सिग्नल मिलता कि battery चार्ज हो गया है। यहाँ हम battery को डिस्कनेक्ट कर दिया है, इसलिए ब्लू लाइट जल रही है। दोस्तों, ओरिजिनल lithium battery को charging module से चार्ज करने के लिए एक battery फुल चार्ज होने के लिए एक से डेढ़ घंटे लगेंगे। उसके सिवा आप इस charging module से पाँच से छः battery एक साथ चार्ज कर सकते हैं। तब battery को फुल चार्ज करने का टाइम ज़्यादा लगेगा। एक battery चार्ज करने के लिए डेढ़ घंटे, दो battery चार्ज करने के लिए तीन घंटे, इस तरह टाइम बढ़ता चला जाएगा। दोस्तों, आप इन battery को एक से बढ़कर एक connection करने के लिए इस battery को आप पैरेलल में connection kijiega, यानी पॉजिटिव के साथ पॉजिटिव connection कीजिए और नेगेटिव के साथ नेगेटिव connection कीजिए। इस तरह charging module में connection kijiega। इस battery को सीरीज में connection करने से battery चार्ज नहीं हो पाएगा क्योंकि वोल्टेज डबल हो जाएगा। इसके सिवा और जो दो पॉइंट है, इन दो पॉइंट यहाँ हम देख सकते हैं आउट पॉजिटिव यानी यहाँ से आउटपुट पॉजिटिव लेने के लिए और नीचे आउटपुट नेगेटिव यानी नेगेटिव वोल्ट आउटपुट लेने के लिए। दोस्तों, आउटपुट लाइन पर कोई म्यूजिक सिस्टम या कुछ भी लाइट आप चलाते हैं तो उस टाइम पर चार्जिंग को डिस्कनेक्ट कर दीजिएगा, क्योंकि दोनों एक साथ चलाने से ये मॉड्यूल ख़राब हो सकते हैं। अगले video में हम सीखेंगे charging module के सिवा और दूसरी तरीके से कैसे इस लिथियम battery को चार्ज करें। तो दोस्तों, video को अच्छी लगी तो like कर दीजिएगा। Thank you for watching my video.